दोस्तों यार आज हम बात करने वाले हैं नोकिया की तरफ से आने वाले 32 inch HD ready LED smart Android TV के बारे में, जो कि onkyo साउंड के साथ आता है। ये जो है जापानीज़ की टेक्नोलॉजी है जो onkyo साउंड है, इसमें आप सभी को जो है सिक्स डी साउंड का एक्सपीरियंस मिलेगा, काफ़ी अच्छा आउटपुट मिल जाता है। वहीं पे टोटल 39 वाट का साउंड पावर जो है यहाँ पे आपको आउटपुट देखने को मिल जाएगा, जिसमें से 24 वाट के क्वाड्रो एक्स स्पीकर्स के हैं और 15 वाट के ट्विटर्स इसमें देखने को मिलते हैं। 360 डिग्री का ऑडियो प्रोजेक्शन भी इसमें दिया गया है। सो आप सभी को काफ़ी क्लियर एंड लाउड और पावरफुल यहाँ पे साउंड पावर देखने को मिल जाता है। माइक्रो डिमिंग का फीचर दिया गया है इस टीवी में, मैक्स ब्राइट की डिस्प्ले की जो है यहाँ पे टेक्नोलॉजी मिलती है, जिसकी मदद से आपको काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस इसमें देखने को मिलता है। 325 निट्स का यहाँ पे जो है टोटल ब्राइटनेस दिया गया है। वहीं पे प्रोन्टो फोकल एआई इंजन भी इसमें दिया गया है, जो कि एक एआई एल्गोरिदम के ऊपर चलता है और एडजस्टमेंट करता है इसके जो है कलर सैचुरेशन वगैरह में, ताकि आप सभी को हाई क्वालिटी का साउंड मिल सके और आप सभी जो है यहाँ पे एंटरटेनमेंट को एक्सपीरियंस करते रहें। वहीं भी स्लीक एंड स्टाइलिश डिज़ाइन इस टीवी का 32 इंच की स्क्रीन साइज के साथ आता है। डायमंड कट बेजल का डिज़ाइन मिलता है एंड आप सभी को काउंटर स्पीकर ग्रिल्स भी देखने को मिलेंगे। सो यहाँ पे मिनिमलिस्टिक रिमोट के साथ आता है ये टीवी। जो इसका रिमोट है उसमें हॉटकीज देखने को मिल जाएंगे, जैसे नेटफ्लिक्स और जी फाइव के हॉटकीज हो गए, आप सभी को रिमोट पे ही देखने को मिल जाते हैं। और ये टीवी जो है चलता है एंड्रॉयड 9.0 पे, गूगल असिस्टेंट का भी यहाँ पे सपोर्ट मिलता है, क्रोमकास्ट बिल्ट इन है एंड ये जो है कंपैटिबल है गेम पैड के साथ भी। तो यहाँ पे एंड्रॉयड का ऑपरेटिंग सिस्टम होने की वजह से आप सभी को गूगल प्ले स्टोर मिलता है, जहाँ से 5000 ऐप्स आप डाउनलोड कर पाओगे और जो है एक्सेस भी कर पाओगे। वहीं पे बात करें जो है इसके और भी फीचर्स की, जैसे वीडियो फीचर्स हो गए, तो मैंने आप सभी को बताया कि ये जो है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। वी ए का पैनल इसके साथ देखने को मिलता है इस टीवी में, और वहीं पे आप सभी को बहुत सारे पिक्चर फीचर्स भी मिल जाते हैं। जो ऑडियो है वो आप सभी को जो है अच्छा देखने को मिलेगा इसमें एंड 39 वाट का आउटपुट तो मिलता ही है। वहीं पर बात करते हैं इसके हार्डवेयर की, तो यहाँ पे जो है सी ए फिफ्टी थ्री का क्वाड कोर का प्रोसेसर मिलता है, जो कि मैली फोर सेवेंटी क्वाड कोर के ग्राफिक प्रोसेसर के साथ आता है। वन पॉइंट फाइव जी बी की रैम मिलेगी, एट जी बी की स्टोरेज मिलती है, Netflix, YouTube, Disney plus Hotstar and Prime Video जैसी एप्लीकेशन सभी इसमें सपोर्ट करता है ये टीवी। एंड वहीं पे जी फाइव का प्रीमियम भी यहाँ पे आप एक्सेस कर पाओगे। सो कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करें तो तीन एच डी एम आई पोर्ट्स, दो U S B ports, headphone jack वगैरह देखने को मिल जाएगा आप सभी को एंड बिल्ट इन वाईफाई के साथ आता है। स्क्रीन मिररिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। सो यहाँ पे 55 वाट का इसका पावर कंजम्पशन है। बात करें इसके प्राइस की तो ये fifteen thousand nine hundred ninety nine rupees का देखने को मिलता है फ्लिपकार्ट पे। तो यहाँ पे आप सभी अगर परचेस करना चाहो कुछ इस तरह का टीवी जिसमें आपको ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिले और जो है वीडियो क्वालिटी भी अच्छी रहे, तो आप नोकिया के साथ जा सकते हो, काफ़ी अच्छा टीवी है। सो आप सभी को कैसा लगा ज़रूर से बताना अपने ओपिनियन शेयर करते हुए इसी टीवी के बारे में कमेंट बॉक्स में। एंड वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में।